दोस्तों हमने इंडियन T20 लीग के अंदर MPL के उपर टीम में बनाई थी और अब हम वल्ड कप के अंदर MPL पर टीम बनाएंगे और काफी सारे पैसे जीतेंगे दोस्तों IPL साल 2021 का सिजन रिसेंटली खतम हो चुका है और अब सभी टीमों का यहाँ पर प्लैनिंग होगी कि IPL साल 2022 के उपर पूरी तरह से फोकस करें दरसल दोस्तों आप सभी को बता दें कि यहाँ रिसेंटली मुकाबल हो था चेननाई और के के बीश चौती बार चेंपियन बन चुका है चेननाई सूपर किंग्स की टीम के के थोड़ा सा पीछे रहे गया हाड़ वर्क था बड़ किसमत काम नहीं थी केर दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कोल गाता नाई टेडिस की टीम के बारे में और टीम के केर के तरह से काफी सारी अपडेट्स बाहर निकल के आ रही है team KKR के अंदर एक नए player के entry होने वाली है और ये नए player उनका captain भी हो सकता है तो कौन सा है ये player कैसे आने वाला है इसके अलावा दोस्तो KKR management की तरफ से भी बड़ा बयान आ चुगा है तो क्या है ये बयान, क्या है updates दिन बर की talk cover लेकर आगे हूँ मैं वीडियो काफी मज़ेदर काफी interesting होने वाली है तो दोस्तों आप सभी लोग से उमीद करूँ हो कि आप वीडियो को बिल्कुल भी skip नहीं करेंगे और वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखींगे दोस्तों अगर आप भी है IPL के बड़े fan तो जल्दी से कर दीजे अब हमारी recent टीम हमने बनाई थी जिसके अंदर हमें 9000 रुपे उस टीम ने कमा कर दिये थे और आज के मुकाबली के लिए भी आप टीम अपनी स्क्रीन के ओपर देख पा रहे होंगे यही नहीं दोस्तों एक और खुशकबरी की बात यह है कि केवल और केवल 35 रुपे में आपको 12 मैचों के पास वल्ड़कप के लिए मिल जाएंगे जो कि एक बहुत यूनीक बात है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दियो है डाउनलोड करना ना भूँए टीम केक्यार को साल 2022 के अंदर सबसे इंपोर्टेंट प्लेयर मेगा ओक्शन में कौन खरीदना चाहिए टॉप अपडेट्स की बात करें तो पहली अपडेट आ रही है केक्यार मेनेजमेंट की तरह से कि यहाँ पर केक्यार मेनेजमेंट की तरफ से जो को ओनर्स है उन्होंने ये डिसाइड कर ली है कि जो केक्यार मेनेजमेंट की लाइनप पर उसके अंदर काफी बड़ा बदला होने वाला है जी हां दोस्तों जो majority है, majority है KKR management के अंदर जो members है उनकी overseas पे जो staff है उनकी ज़्यादा majority है तो यहां पर दोस्तों वो Indian members लाने वाले हैं यहांने साल 2022 के अंदर आपको majority of members KKR management के अंदर Indians ही दिखने वाले हैं अब यह दोस्तों हो सकता है कुछी तरह से फायदा भी कर जाए और यहां पर दोस्तों नुकसान तो क्या ही करेगा Indian Premier League है तो यहां Indian ज़्यादा होने ही चाहिए आप दूसरा कोई management देखोगे तो इसमें आपको Indian की मातरा भी ज़्यादा ही मिल जाएगी खेर दोस्तों देखते हैं आगे इसके उपर क्या update आती है हम आपको पलपल की खबरे देते रहेंगे अगली update आ रही है केल राहूल को लेकर तो अब यह बात आप सभी को पता चली गई है कि PBKS याने पंजाब किंक्स की तरफ से याने जो दोस्तों उनके पूर्व कप्तान है केल राहूल पूर्व इसले बोला हो क्योंकि दोस्तों वो खुद को यहाँ पर available कर चुके है mega auction के लिए और अब दोस्तों कोई भी chance नहीं कि पंजाब उनको वापिस लेगा वो खुद भी पंजाब में जाना नहीं चाहते हैं ऐसे के अंदर दोस्तों केक्यार जरूर चाहेगा कि केल राहूल उनकी टीम में आ जाए अब इसका फाइदा क्या है दोस्तों धिनेश कार्तिक यहाँ पर एक बुरे उनके जो season रहा है धिनेश कार्तिका चाहचिस तोड़े आने जो भी हो आप दोस्तों इन short धिनेश कार्तिका उनकी उमर हो चुके हैं कहाफी senior हो चुकी है टीम को तो यहां दोस्तों किसी भी और Overseas खिलाड़ी की जरूत नहीं पड़ेगी कैप्टिन करने के लिए तो आप नीचे जरूर कमेंड करके बताओ कि Mega Auction के लिए केल राहूल जो है एक अच्छी चोईस हो सकते हैं KKR की टीम के लिए काफ है नहीं अगली अपडेटारी यह ओपनर्स को लेकर तो दोस्तों KKR के लिए इस साल कुछ अच्छा हुआ हो या ना हुआ हो सबसे अच्छा यही हुआ है कि इनको एक अच्छी ओपनिंग जोडी लंबे समय के बाद मिल गई है क्रिस लिन और सुनिल नारायन की जोडी के बाद अगर कोई सक्सेस्फुल जोडी यहां मिल रही है तो वो यही होने वाली है धर दोस्तों मैं आप सभी को उता दूँ कि मेगा उक्षन के अंदर अब यहां पर काफी टीमों के पास चॉइसेद होंगी कि वो चार प्लियर्स को रिटेन कर सके उनके रूल्स मैंने आपको पहले ही बता दिया थे और कुछ रूल्स चेंज होंगे तो वो मैं अपडेट कर दूँगा खिर अभी की लेटेस्ट अपडेट यह है कि के कार मेनिक्मिन ने ऐसा कह दिया है कि हम किसी भी कीमत के उपर इन दो किलाडियों को रिटेन करने वाले है याने रिटेन करेंगे या फिर आक्षिन के दर वापिस बाय करेंगे आपको ये दो किलाडियों तो वापिस सेम जर्सी में ही देखने को मिलने वाले है चैनल पर आपने हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और वीडियो को भी जरूर लाइक करो